कोश्री में टीवी दगे बैठी या खबरान अंतजार का रही है कदो चान नजर आगए पहला रोजा कल गुगाव निपरवीन चान नजर आगए तेन बड़ी-बड़ी मुबारक हो वे चल सहिए में होलो कर भी फोन करना वे वे कि डब गयाना तो सुसी तिनने पहन पर हैं रमजान दा चानल नजर आगया इनना नहीं होए कि मान मुबारक बाद दे दिये चुकुंदरे जाई हार टाम गेमा केड़ दर है ना कहते ना तुम्हेरा तो जाया हो यह ना कि मिनी यानी फ्रेंटर वेक हर टैम बर्गर ठूस दाना तुम पार जाना किसे दे तेरा सुर्की पोटन नी मोकदा एड़ी तो श्वरिया रहे फैशना पिटी अमीठी डांट क्यू रही है हुआ क्या है मिन्नों की होना है चंगी पर इदे तो आड़े सामने बैठी यह हो पुरा रमजान होना तेरी ड्यूटी है जैतों कामना की तरह फेर वेकि में तेरा की हाल करती है अच्छा ठीली गया है तेड़े बड़े दांद निकलन देने फसकिया जा हिलिया तिरको जानदा नी काटा हास मता पिछो पाद्दा निकल दी तेरी ड्यूटी बड़ा किये अफटाजी दा सारा समान तू ले आखा देना करना है अच्छा ले यह होगा मैं ही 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 मूग कट खोल के से अकर एमी कहते दिन मक्थी बेच टोड़ जेगी तो तेरी ड्यूटी बड़ा किये अफटाजी दा जिन्ने बड़तर सारे तूटो ने करने मेरे को नी हुन द ठीक है मेरी गाला सोन जेड़ा समान ले ना ओही देच रखी अफजोल चीज आलते आना देगी मेरा फंदा आना लही होने आकर फिर मने प्रिस्ति करने के में लेट होगी अच्छा बाजी ठीक है बाजी क्या चीज़ चाहिए की मसला वे तेनू सानू जो चीज़ चाहिए सब्सक्राइब चाहिए इस लिलांगे चाल जा इद्रों है दो बढ़ियां होगी हैं दो कैश्मा एक तो आडिया से थे एक आप ने आस तेनू मेरे बाल लादा नहीं पता टोट पैने शर्टा लाके कैचप खांदी एक ने एक प्लेट पारके खानी है ना दूजरे दो प् प्लेटर होते अपनी मुशुकाद ना लेख देरी थे रोगों तो सवीरा पेर देनी खूरे पतारी नफ्राना स्वाब मिलना केड़े नं तो एंडिकार ने मेरे पहले चार बाल्टिया थे रख बाजी तेरे बच्चे में ना तेड़ते ही गए नी चलाओन कूकिंग आल ल ज़िए ने मेरे को ने काइडिया ही यह बाजी असी जड़ा करो समान सोच का एह ना वह बाबाई खुला डूलाई असी कामा करने हैं सिर्फ जरूरा समान लेने जड़े बाकी पैसे बचनगे ना ओधा राशन पैकर आले ने तरफ पर साधे बल लेचे दो ते जड़े ग्र सब्सक्राविया से फेर वेखी जो तून नहीं अंदी है यह कीन मन चुगरिया जरा मसा नहीं आंदा समोसे गर्मा गरम समोसे अबे त्याम मुसीबत है उताद तुबा से तो इस तस्तमर ही नहीं आ रहा अबे परशानी किस बात किया है दो दिन बाद रमजान आ रही है और साथ इस दवा मेंने एक ओफर भी सोची है तो क्या उताद तूने सुना होगा हर जगा ओफर लगती है पहले आए पहले पाएं पर हमारी ओपर होगी बाद में और पहले पाएं वो भी सिरफ 50 रुपे एक्स्ट्रा में या मतलब उताद मैं समझा नहीं अरे यार एक तो हर तुझे बतानी पड़ती है मेरी बात को गोर से सुन जो हमने समोसे का रेट बढ़ा है उसमें उसमें हमें फाइदा हो गई होगा और साथ में जो लोग 50 रुपे एक्स्ट्रा देंगे उसमें भी हमारा फाइदा है इस तरह हमारे पास बहुत सारा पैसा कठा हो जाएगा व और हम बंजी के बिलियनेयर और फिर मेरे भी यूट्यूब पे इंटर्व्यूज आएगे शबीरा समोसे वाला की जन्नी फ्राम गली टू कैनाड़ा हाँ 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 सोचे रहे तेरी उस्ताद मानना पड़े दा कस्तमर आदे है हाँ बाई कितरे समोसे यार सिग्रड का एक कश मुझे जिन्दगी का स्कून देता है बाई क्या तु पिछले दो गंटे से सुटे लगाई जा रहा है तुझे यहां पर रमजान की त्यारी के लिए और तू जूके पहुंचा हुए बाई रमजान का भी तो मदा सिग्रेट में ही है बाई दवे मैंने सिग्रेट छ चोड़ दी है तो लेहादा भाई पूरा रमजान हमसे दूर रहेगा शेतान की तरह यह मैं तो तुम दोनों से मजाग कर रहा था चलो सीरी तरह बताओ इस दवा हम किस खौके पे मिलेंगे मजीद के पीछे वाले अजीज साफ के तो बॉइस फजर की अजान से पांच मिनि कर देंगे तो सीधा किधर जाएंगे स्नोकर और स्टोक कड़ के बाद सीधा किदर जाएंगे क्रिकेट तो गाईस इसला पोहत कुछ है रमजान में बहुत मजाने ओनेओं यह सब कुछ तो ओगा लेकिन इस साल जो है एक और चीज का एडिशन होगा वो क्या हो बही बही ज तो लोग मुझे कहते हैं तू भी इसके नक्षे कदम भी चाल रहा है इस हाले ने तो जीम की डेफिनेशन ही पदली हुई है ग्रैब यूर मील, अचीव इंसान टकरा हुआ है मैं इस एडिशन से मैं आउट हूँ रिलाक्स हमी रिलाक्स कोई मज़ना ने तुझे पता ना मोटा है उसका दमाग पिस उतनी मोटा है चाला हम श्नोकर चलते हैं या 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 ला तेरा लक लक शुकरी रमजान आगिया उनमें खामांगा गरम-गरम कचोड़िया अन्ना ले गरम-गरम समोसा ना ले करे आलियां कचूरां ना ले जामा शीरी लांदाती मजाई आजेगा अच्छा जी तो अनमें खुवानिया चंगी तरह गरम-गरम को चोड़ियां समोसे खोई ये खुचूरां हैं अपने मेदेदर ने जी पता कोई शेयात हो हजब नी कारदा मैं रोजे वेच्टा नुहां सब्ताला लेकर को मंगी ते कारदारी में ना मंगी ना एक पतार में रोजे निर्खवाने हैं पिछले रोजे ते राख लें देगो ते चोरी चोरी एक दो बजना पानी पीलें देगो और गुना में साधे से रच़दा है तो ये आकी बस अर छॉड का रिचानी पिर जानु मुझे लाया है अब अगर तुमने मुझे जानु बोला ना मैने तुमें सिदा ब्लॉप कर ते देना अच्छा ना बेबिग भुसा भी जारी और बात भी नी बता रही आज़ी नाज़ारी नाम है मेरा अच्छा नैयाब सहिब नहीं पताते अपको नहीं बता रमजान आने वाला है तो यह जो जानू मानू वाली हर्कते है ना अब आपको बंद करनी पड़े क्या हो गया बेबी अपी रमजान में तीन दिन पड़े है बेबी होगी तरी माँ यहां से देख लो तुम कितने डीड हिंसान हो अब से तुम्हें कहना शुरू करूंगी तो तीन दिन तक तुम्हारा शेतान बंद होगा अच्छा ना नयाब ना मैं बापको जानू बोलूगा ना बेबी बोलूगा लेकिन मेरी एक बात माननो ना मुझे सहरी के वक्त और अफटारी के वक्त ना अपनी प्यारी प्यारी सी पिचर बेजनी है आपको पता ना फिर मेरा रोजा अच्छा गुदर जाएगा मैं तुम्हे जानू शोना बेबी से मना कर रही हूं और तुम सिधा तस्वीरों तक आगे हो वाँ अब ही ना रमजान आने वाला है और सिर्फ अला अला करना है इन सब चीजों से जितना दूर होगे ना तो वो तुमारे लिए और मेरे लिए दोनों के लिए ज्यादा बेहतर है अच्छा तो चलो ठीक है अब ना मैं तो जानुमा नो बोलूँगा ना तुमाट तस्वीरे माग़ूगा रमजान तो क्या रमजान के बात में नहीं तुम्ही तो देखके मिने में शितान आता है बस अब मैं अल्ला लाही करूँगा अल्ला आफिस खट समान ख़व समी बेटा तहच्चुद का वक्त हो गया है आप अभी तक जाग रहे हो आपको पते ना रमजान आ रहा है तो मैं सहरी तक जागने के ना प्रैक्टिस कर रहा हूँ मैंने अपने दोस्त को चैलिंज किया हूँ है कि मैंने इस सफ़ा सारे रोजे रखने हैं अरे बेटा कैसी बात ही कर रहे हो आप तो भी बहुत चोटे हो आपको रोजे का मतलब भी नहीं पता इतना नमपा रोजा कैसे बरदाश करोगे अरे नहीं बाबा इसमें कौन सा मुश्किल काम है गोहर भाई भी तो सारे रोजे रखने है ना देखो ना सहरी के टाइम उटके खाना खाना होता है फिर उसके बाद सारा दिन सोए रहो अफ़तारी से दस मिन पहले उटके रोजा कोल लो और दोस्तों के साथ गूमने चले पिर अगले दिन ऐसे ही करना होता है ऐसे ही पूरा रमजान गुजर जाता है इसमें कौन सा मुश्किल काम है बाबा बताए मुझे अरे बेटा जो दूसरों को देख के अपने रोजे का मतलब समझे ना रोजे का वो हर किस मतलब नहीं है ये जानकर मुझे बहुत ज़रा चाता है लेकिन जब आप इस काबिल हो जोगे ना मैं आपको जरूर रखवाऊंगा हा सही है लेकिन बाबा रोजे का असल मतलब है क्या बेटा कुराने मुझेत की एक आयत का तर्जम है एए एमान वालो तुम लोगों पर रोजे फर्स कर दिये गी हैं जिस तरह तुम से प और दोस्तों को साथ घूमने निकल जाती तो तो अल्ला इस तरह नराज हो जाता है क्योंकि रोजे का मतलब ये तो नहीं होता जब मेरा बेटा बढ़ा होगा ना मैं परे बेटे को रोजे रखवाऊंगा फिर हम दोनों मिलके अल्ला तला की अबादत किया करेंगे गोहर ब बढ़ाओ जाओ ना फिर मैं आपके साथ सारी रोजे रखागान हूँगा रही है ना बाबाबा जिरो ठीका मिलबटा बाग सुझाओ